हेलो नमस्ते प्रणाम सलाम आपके अपने यूट्यूब चैनल और टेकीजी पर सभी का स्वागत है दोस्तों देश के हवाई नेटवर्क से बिहार के सिमांचल को जोड़ने का रास्ता साफ हो गया है इसके लिए पूर्णिया में राजिका चोथे एरपोर्ट का निर्मान होगा पूर्णिया में नागरिक बिमान सेवा सुरू करने के लिए एरपोर्ट ऑदरिटी ऑफ इंडिया एए आई और बिहार सरकार के बीच समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षड हुआ है पटना गयाद दरबंगा के बाद अब पूर्णिया से भी यात्री बिमान के जड़िये दूसरे सहर तक जा सकेंगे एरपोर्ट ऑटरिटी ऑफ इंडिया ने ट्वीट करी है जानकारी दी है उरान योजना के तहत पूर्णिया एरपोर्ट को भी दरबंगा एरपोर्ट की तरज पर विक्सित किया जाना है यहां भी पहले से एरफोर्स स्टेशन और शांदार रनवे की सुविदा है सीविल इंकलेब के निर्मान के साथ रनवे की जरुत के अनुसार री कार पेंटिंग की जाएगी पूर्णिया एरपोर्ट निर्मान और दरबंगा एरपोर्ट के विकास पर करिब 2000 करोर खर्च होंगे नए एरपोर्ट के निर्मान से सिमान चलवा उसके आसपास के लोगों को वेपार और यातायात सहित अनिशुविदाएं मिल सकेंगी छेतर में वेफसाई गतिवीदियां बढ़ने से नए रोजकार के अफसर स्रिजित होंगे साथ ही आपात इस्थिती में एर एंबुलेंस वर अन सेवाओं में भी इलाकों के लोगों को रहत मिलेगी पूर्णिया में एरपोर्ट निर्मान के लिए एए आई और ब्यार सरकार के बीच करार हुआ है आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें सेर करें कमेंट करें और अपने चैनल को सब्सकाइब करना ना भूलें मिलेंगे कुछ और नए वीडियो के शाथ तब तक आप देखते रहें और टे कीजी जय हिन जय भारत